हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बालमुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं gyanxp। तो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं नवंबर और दिसंबर 2020 ट्रिपल सी एग्जाम के लिए मॉडल पेपर। और इस मॉडल पेपर में आपको टोटल 100 Questions मिलने वाले हैं, जिसमें से ट्रू फॉल्स और एमसीक्यूज दोनों तरह के Questions होंगे। और इस मॉडल पेपर के सभी Questions आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में देखने को मिलेंगे। इस मॉडल पेपर की खास बात है, इस मॉडल पेपर के सभी Questions अक्टूबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए Important Questions हैं। तो ये क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो जिनका एग्जाम नवंबर या दिसंबर में होने वाला है, आप सभी इस क्लास को जरूर देखिएगा। आपको इसमें काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलेगा। साथ में बहुत से ऐसे Questions होंगे जो कि आपको same to same triple C exam में देखने को मिलेंगे। तो इसको एक टेस्ट की तरह से लीजिए और इन सभी Questions के राइट आंसर के आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। तो आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन जो कि सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, इस तरह के Questions बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं ट्रिपल सी एग्जाम में और इसको हमने कई कई बार अपनी क्लास में प्रैक्टिकल के साथ बताया है। तो जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। फॉर्मूला राउंड 12,896.456 कॉमा माइनस थ्री का मान क्या होगा? जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो जो लोग पहली बार देख रहे हैं उनको हम एक बार फिर से प्रैक्टिकल के साथ बता देते हैं, क्योंकि ये ऐसा फंक्शन है जो कि अक्सर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस फॉर्मूला को हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और इसको एक्सेल पे अप्लाई करके दिखाते हैं किस तरह से ये काम करता है। ये फॉर्मूला आप एक्सेल में या फिर कैल्क दोनों में अप्लाई कर सकते हैं, दोनों में सेम फॉर्मूला होता है और दोनों में आपको सेम रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो किसी भी सेल में हम इसको पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पे मैंने इस सेल में सेलेक्ट किया और इसको हमने पेस्ट कर दिया। अब इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है इसको एक बार देख लीजिए। जैसे यहाँ पे माइनस थ्री लिखा गया है, जब भी माइनस थ्री या इस तरीके से माइनस में कोई भी वैल्यू दी जाएगी तो आपको क्या करना है, पॉइंट्स के बाद जो भी नंबर्स है उसको बिल्कुल भी नहीं देखना है। आपको क्या करना है, यहाँ से नंबर्स काउंट करने हैं, वन टू और थ्री। आपको देखना है थर्ड पोजीशन, जैसे यहाँ भाई माइनस थ्री है तो यहाँ पे पीछे की तरफ से आपको थर्ड नंबर देखना है। अगर ये फाइव या फाइव से अबव नंबर है तो अगले वाले नंबर में एक ऐड कर देना है। मीन्स यहाँ पे टू की जगह पे क्या हो जाएगा, थ्री। और यहाँ पे पीछे जितनी भी डिजिट्स होंगी, जैसे कि यहाँ पे एट नाइन सिक्स है, इस जगह पे क्या हो जाएगा, जीरो जीरो आ जाएगा। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो यह आ जाएगा थर्टीन थाउजेंड। इसको हम यहाँ पे जैसे इंटर के हिट करेंगे आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा। इस फॉर्मूले के थ्रू जो रिजल्ट आएगा वो होगा थर्टीन थाउजेंड। ओके, तो I hope समझ में आ चुका होगा। ये क्वेश्चन काफी पॉपुलर है, अक्सर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और अगला क्वेश्चन है, सेल की चौड़ाई को रूलर से बदला जा सकता है। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन लिब्रे ऑफिस राइटर से रिलेटेड पूछा गया है, तो इसको भी हम प्रैक्टिकल के साथ देख लेते हैं। यहाँ पे हम राइटर ओपन करेंगे और राइटर में सबसे पहले हम एक टेबल इंसर्ट करेंगे। तो टेबल इंसर्ट करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन होता है, टेबल एक मेन्यू है, और टेबल इंसर्ट करने की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व।
तो यहाँ पे एक टेबल हम इंसर्ट करते हैं, इसके बाद हम इसकी जो चौड़ाई है या लंबाई है या फिर जो विड्थ होती है उसको चेंज करने के लिए आप यहाँ पे रूलर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रूलर का भी इस्तेमाल करके आप इसकी चौड़ाई को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप यहाँ पे देखेंगे एक ऑप्शन दिया गया है, आप जैसे इस पे लेके जाएंगे माउस पॉइंटर, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी कॉलम्स है उनकी चौड़ाई को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए ट्रू। सेल की चौड़ाई को रूलर से भी बदला जा सकता है, चेंज किया जा सकता है। और अगला क्वेश्चन है, फेसबुक में कितनी प्रक्रियाएं होती हैं? यहाँ पे होना चाहिए फेसबुक में कितनी प्रक्रियाएं होती हैं, छोटी सी टाइपिंग मिस्टेक है। तो ये क्वेश्चन काफी पॉपुलर है, अक्सर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है। तो फेसबुक में पहले सिक्स रिएक्शंस थे, अभी अपडेट कर दिया गया, इसमें टोटल सेवन रिएक्शंस हो चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सेवन। अब ये कौन कौन से रिएक्शंस होते हैं आप यहाँ से देख सकते हैं। ये टोटल सेवन रिएक्शंस हैं। जब आप किसी पोस्ट पे रिस्पॉन्स करते हैं, कमेंट करते हैं, तो आपको ये रिएक्शंस दिखते हैं। आप चाहें तो इनमें से किसी भी एक रिएक्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो आप देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, एईपीएस में 2019 तक अधिकतम कितना शुल्क लगता था? फाइव रुपीज, फिफ्टीन रुपीज, कोई शुल्क नहीं, या फिर ट्वेंटी फाइव रुपीज। इस मॉडल पेपर के सभी Questions अक्टूबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो ये आज के सभी Important Questions हैं, आप इस क्लास को लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपको ट्रिपल सी एग्जाम में काफी हेल्प मिलेगी। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फिफ्टीन रुपीज। 2019 तक जो एईपीएस के माध्यम से ट्रांजैक्शंस होते थे उसका शुल्क था फिफ्टीन रुपीज, मैक्सिमम फिफ्टीन रुपीज तक चार्ज लिया जाता था। और एईपीएस का फुल फॉर्म होता है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। और अगला क्वेश्चन है, एनईएफटी और आरटीजीएस छुट्टियों को छोड़कर ट्वेंटी फोर इंटू सेवन काम करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स। अगर हम एनईएफटी की बात करें तो ये 16 दिसंबर 2019 से एनईएफटी की जो सर्विस है वो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कर दी गई है, जबकि आरटीजीएस की जो सर्विस है वो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन नहीं है। इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। तो अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसका उपयोग करके इंटरनेट एक्सेस नहीं किया जा सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ब्लूटूथ, हब, ट्रेथिंग या फिर वाईफाई। तो शायद आप में से बहुत से लोग होंगे जिनको ट्रेथिंग का मतलब नहीं पता, ये क्या होता है, इसका कहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन को यूएसबी से कनेक्ट करके आप अपने लैपटॉप पे इंटरनेट का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उस चीज़ को बोलते हैं ट्रेथिंग। मीन्स अपने मोबाइल फ़ोन को यूएसबी केबल के माध्यम से कनेक्ट करके आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पे इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं तो उसको बोलते हैं ट्रेथिंग। तो ब्लूटूथ, ट्रेथिंग और वाईफाई, इन तीनों का इस्तेमाल करके आप इंटरनेट एक्सेस कर सकते हैं। जबकि हब का इस्तेमाल किया जाता है कई अलग-अलग सिस्टम्स को कनेक्ट करने के लिए, और हब और स्विच का इस्तेमाल किया जाता है स्टार टोपोलॉजी में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हब का इस्तेमाल करके आप इंटरनेट एक्सेस नहीं कर सकते।
और अगला क्वेश्चन है, राइटर में पेज नंबर इंसर्ट करने का ऑप्शन किस मेन्यू में होता है? और जिनका भी एग्जाम नवंबर में होने वाला है, आप सभी हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके एक वीडियो अपलोड किया था कुछ टाइम पहले जिसमें आपको 1000 Questions मिल जाएंगे। तो अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो आप इस 1000 क्वेश्चन के वीडियो को जरूर देखिए। इसमें से बहुत से question same to same triple C exam में देखने को मिलेंगे। और इस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप चाहें तो यहाँ से डायरेक्ट इस वीडियो को एक्सेस कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इंसर्ट मेन्यू के अंदर होता है पेज नंबर इंसर्ट करने का ऑप्शन। और अगला क्वेश्चन है, यदि मिन यहाँ पे देखिए five comma two comma eight और स्लैश मीन्स डिवीजन का साइन है, काउंट ए और बी है तो परिणाम मीन्स इसका वैल्यू क्या होगा या फिर इसका रिजल्ट क्या होगा। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो सकता है। तो इसको थोड़ा सा समझ लीजिए, यहाँ पे एक काउंट फंक्शन है जो कि सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यूज को काउंट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पे देखिए दो अल्फाबेट्स दिए गए, तो इसका जो रिजल्ट आएगा हो जाएगा जीरो। तो इस जगह पे क्या आएगा, जीरो। अगर हम जीरो से किसी भी नंबर को कैल्क या एक्सेल में डिवाइड करते हैं तो वहाँ पे एक एरर मैसेज आता है और वो एरर मैसेज कुछ इस तरह से दिखाई पड़ता है, hash div divide by zero. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और अगला क्वेश्चन है, यदि cell A one equal one, A two equal to, B one equal B और बी टू इक्वल फोर है तो count A one colon B two का मान क्या होगा। तो काउंट फंक्शन क्या करता है, सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यूज को काउंट करता है। तो यहाँ पे देखिए न्यूमेरिक वैल्यूज कौन कौन से हैं, वन, टू और थ्री। यहाँ पे तीन न्यूमेरिक वैल्यूज हैं जबकि एक कैरेक्टर है, मींस अल्फाबेट है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी थ्री। काउंट और काउंट ए दो अलग अलग फंक्शंस होते हैं। अगर यहाँ पे काउंट ए लिखा गया होता तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता फोर, क्योंकि count A alpha numeric values को भी काउंट करता है, मींस नंबर्स को भी काउंट करता है प्लस अल्फाबेट्स को भी काउंट करता है, जबकि काउंट फंक्शन सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यूज को काउंट करता है। और अगला क्वेश्चन है, विंडो टाइटल बार में विंडो नेम और कंट्रोल बटन्स दिखाई देते हैं। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ट्रू या फॉल्स। तो इसको भी हम देख लेते हैं। जैसे हम कोई यहाँ पे विंडो ओपन करते हैं, हमने यहाँ पे लिब्रे ऑफिस राइटर का एक विंडो ओपन किया। सबसे ऊपर का जो बार होता है जहाँ पे फाइल नेम दिखता है, इसको हम टाइटल बार के नाम से जानते हैं। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं फाइल नेम दिखता है, जैसे यहाँ पे अनटाइटल वन लिखा हुआ है, ये फाइल नेम है। और इसके राइट हैंड साइड में आप देख सकते हैं कंट्रोल बटन्स हैं, जिसमें से मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, क्लोज, ये सभी क्या होते हैं, कंट्रोल बटन्स होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू, क्योंकि यहाँ पे लिखा गया है विंडोज टाइटल बार में विंडो नेम और कंट्रोल बटन्स दिखाई देते हैं, जो कि बिल्कुल सही है।
और अगला क्वेश्चन है, टेलनेट का उपयोग फाइल साझा करने के लिए किया जा सकता है। तो टेलनेट एक प्रोटोकॉल होता है जिसका इस्तेमाल किया जाता है रिमोट एक्सेस के लिए, ना कि फाइल ट्रांसफर करने के लिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। और अगर हम फाइल ट्रांसफर की बात करें तो इसके लिए अलग से एक प्रोटोकॉल इस्तेमाल किया जाता है जिसको बोलते हैं एफटीपी, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। और अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट बैंकिंग से चेकबुक मंगा सकते हैं। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ट्रू या फॉल्स? क्या आप इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करके चेकबुक ऑर्डर कर सकते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। आप अगर इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पे चेकबुक ऑर्डर करने का ऑप्शन होता है। अगर आपकी चेकबुक खत्म हो चुकी है तो आप इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करके चेकबुक को ऑर्डर कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में डबल अंडरलाइन की शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो ट्रिपल सी न्यू सिलेबस में Libre Office Writer, Calc, Impress, यहाँ से मैक्सिमम Questions पूछे जाते हैं। एक दो कुछ Questions आपको एमएस ऑफिस से भी रिलेटेड पूछे जा सकते हैं। तो ऐसे Questions होते हैं जो कि काफ़ी कॉमन होते हैं, आपको पता होगा उन Questions के राइट आंसर क्या है। तो अगर हम डबल अंडरलाइन की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कंट्रोल डी इस्तेमाल होता है। लिब्रे ऑफिस राइटर में डबल अंडरलाइन के लिए कंट्रोल प्लस डी का इस्तेमाल होता है। लेकिन अगर यहाँ पे लिखा होता है एमएस ऑफिस में डबल अंडरलाइन की शॉर्टकट की क्या है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस डी। याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जा चुका है। और अगला क्वेश्चन है, वर्ड दस्तावेज में डिफॉल्ट मार्जिन क्या है? तो मार्जिन क्या होता है इसको भी आप देख लीजिए। जैसे यहाँ पे हमने डॉक्यूमेंट क्रिएट किया है, अब इसके चारों तरफ जो आपको स्पेस दिखता है, जैसे कि यहाँ पे ये स्पेस है प्लस ये स्पेस है, ये स्पेस है, इसी तरह से अगर आप नीचे जाएंगे तो सेम इतना ही स्पेस आपको नीचे भी मिलेगा। चारों डायरेक्शन में आपको एक स्पेस मिलता है और इसको बोलते हैं मार्जिन। तो ये मार्जिन डिफॉल्ट रूप से होता है वन इंच का। तो याद रखिएगा, ये भी काफी कॉमन क्वेश्चन है, अक्सर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वन इंच। और अगला क्वेश्चन है, टीवी और इंटरनेट इंटरफेस डिवाइस किसके द्वारा समर्थित होते हैं? आज के सभी Questions ऐसे हैं जो कि अक्टूबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें टोटल हंड्रेड Questions हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें से आपको ट्रू फॉल्स और एमसीक्यूज दोनों तरह के Questions मिलेंगे। तो टीवी और इंटरनेट इंटरफेस डिवाइस की बात करें तो ये होता है केबल मॉडम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा माइक्रो ब्लॉगिंग का उदाहरण है? ट्विटर, टम्बलर, पिंटरेस्ट या फिर उपरोक्त सभी।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। ट्विटर, टम्बलर, पिंटरेस्ट ये सभी क्या है? माइक्रो ब्लॉगिंग के उदाहरण हैं। और अगला क्वेश्चन है, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस से संबंधित है, floppy disk, magnetic disk, optical disk या फिर ऊपर के सभी। तो हमारे कंप्यूटर में सेकेंडरी स्टोरेज वो स्टोरेज होता है जहां पे हम फ्यूचर में इस्तेमाल होने वाले डेटा को स्टोर करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऊपर के सभी। फ्लॉपी डिस्क, मैग्नेटिक डिस्क या फिर ऑप्टिकल डिस्क ये सभी क्या हैं? सेकेंडरी स्टोरेज के उदाहरण होते हैं और इसमें हार्ड डिस्क भी सेकेंडरी स्टोरेज का उदाहरण है। और अगला क्वेश्चन है, shortcut key control plus shift plus T का उपयोग क्या है? इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की है, अगर आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर नहीं पता है तो कहीं पे नोट कर लीजिएगा। और ये क्वेश्चन पूछा गया है क्रोम ब्राउजर से रिलेटेड। क्रोम ब्राउजर में अगर आपने कुछ टैब क्लोज कर दिए और उसको आप दोबारा से ओपन किया करना चाहते हैं तो आप control plus shift plus T shortcut key का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हाल ही में बंद किए गए टैब को फिर से खोलने के लिए control plus shift plus T shortcut key का इस्तेमाल किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, ई प्रगति सेवा किस राज्य द्वारा चलाई गई? ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि अक्सर ट्रिपल एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश। और अगला क्वेश्चन है, डीवीडी का आविष्कार कब हुआ? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 1995। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस इंप्रेस का फाइल एक्सटेंशन निम्न में से कौन सा है? ओडीटी, ओडीएस, ओडीपी या फिर ओटीपी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ओडीपी और इसका फुल फॉर्म होता है ओपन डॉक्यूमेंट प्रेजेंटेशन। तो अगला क्वेश्चन है, स्काइप निम्न में से क्या है? Web browser, internet telephony, web server या फिर प्रोटोकॉल। और इस तरह के सभी Questions आपको हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे मिल जाएंगे। तो जब भी आपको टाइम मिलता है आप यहाँ से मॉक टेस्ट देते रहिए, आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो अगर हम स्काइप की बात करें तो ये होता है इंटरनेट टेलीफोनी। इसमें आप वीडियो कॉल कर सकते हैं, वॉइस कॉल कर सकते हैं और रियल टाइम पे आप चैटिंग भी कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, इंटरनेट टेलीफोनी। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में sum 29 divide by 32 minus 4 asterisk means multiply का साइन है यहाँ पे 8 का मान क्या होगा?
जब भी इस तरह का कोई फंक्शन दिखता है तो सबसे पहले आपको इनर वैल्यूज को सॉल्व करना है। मींस यहाँ पे सबसे इनर वैल्यू क्या है, फोर इंटू एट। अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, थर्टी टू। और यहाँ पे थर्टी टू माइनस थर्टी टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा जीरो, और यहाँ पे डिवीजन का साइन आएगा। तो अगर आप कैल्क में या फिर एक्सेल में किसी भी वैल्यू को जीरो से डिवाइड करते हैं तो वहाँ पे एक डिवीजन एरर आती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D, hash div divide by zero. और अगला क्वेश्चन है, डक डक गो क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सर्च इंजन। आज हम टोटल 100 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, तो थोड़ा सा टाइम हम बीच में कम रखेंगे। और अगला क्वेश्चन है, नेफ्ट में एक दिन में कितने बैच होते हैं? तो नेफ्ट की सर्विस 24 इंटू सेवन कर दी गई, including public holidays. Public holidays में भी आप एनईएफटी का इस्तेमाल करके फंड ट्रांसफर कर सकते हैं। तो एनईएफटी में टोटल 48 बैचेस होते हैं, मींस एनईएफटी हर आधे घंटे में एक बैच प्रिपेयर होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 48। अब यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एनईएफटी में बैच कितने मिनट में प्रिपेयर होता है, कितने टाइम का होता है। तो हर आधे घंटे में एक नया बैच बनता है, मींस हर आधे घंटे में जितने भी फंड ट्रांसफर होते हैं उनको क्लियर करने में आधे घंटे का लगभग टाइम मिलता है, मींस हर एक आधे घंटे का एक बैच बनता है। इस तरह से 24 इंटू सेवन में अगर हम 24 की बात करें तो 24 आवर्स में टोटल 48 बैचेस बनते हैं। और अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने पेमेंट के लिए सबसे पहले यूएसएसडी कोड शुरू किया? एस्ट्रिक नाइन नाइन हैश एक यूएसएसडी कोड होता है जिसको आप मोबाइल बैंकिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। और यूएसएसडी का फुल फॉर्म होता है अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा। इसका फुल फॉर्म भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, Union Bank of India ने सबसे पहले यूएसएसडी मोबाइल बैंकिंग की सुविधा स्टार्ट की थी। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में फॉर्मूला विजार्ड खोलने की शॉर्टकट की क्या है? तो फॉर्मूला विजार्ड क्या होता है इसको भी आप देख लीजिए। कंट्रोल प्लस एफ टू इसकी शॉर्टकट की होती है। जैसे हम यहाँ पे कंट्रोल प्लस एफ टू प्लस करते हैं, आप देख सकते हैं फॉर्मूला विजार्ड आता है। इसमें से जितने भी कैल्क के फॉर्मूला हैं उनको आप यहाँ से देख सकते हैं और इनमें से किसी भी फॉर्मूला को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे इसकी एक खास बात है, यहाँ पे आपको इसका डिस्क्रिप्शन दिखता है, मीन्स फॉर्मूला का सिंटेक्स क्या होगा, किस तरह से आप उसमें इनपुट पास करेंगे, किस तरह से उसके पैरामीटर्स इनपुट करेंगे, ये सारी चीज़ें भी आप यहाँ से देख सकते हैं। तो फॉर्मूला विजार्ड ओपन करने की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एफ टू। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और अगला क्वेश्चन है, एमएमआईडी में कितनी संख्याएं होती हैं? तो एमएमआईडी का फुल फॉर्म होता है मोबाइल मनी आइडेंटिफाई। इसमें टोटल सेवन डिजिट्स होती हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
और अगला क्वेश्चन है, आईआरसीटीसी पर एक महीने में अधिकतम कितने टिकट बुक कर सकते हैं? 6, 8, 12 या फिर कोई सीमा नहीं। तो कुछ दिन पहले आईआरसीटीसी ने टिकट बुकिंग की लिमिट तय कर दी है जो कि है 12। मीन्स आप आईआरसीटीसी के किसी एक अकाउंट से एक महीने में सिर्फ 12 टिकट बुक कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और अगला क्वेश्चन है, आयरिस स्कैनिंग बैंकिंग के लिए बायोमेट्रिक पहचान का स्रोत नहीं है। तो एईपीएस में आयरिस स्कैनिंग प्लस आप फिंगरप्रिंट का भी इस्तेमाल करके फंड ट्रांसफर कर सकते हैं, बैंकिंग सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि आयरिस स्कैनिंग भी बैंकिंग के लिए बायोमेट्रिक पहचान का स्रोत है। और अगला क्वेश्चन है, पृष्ठभूमि का रंग बदलने से कैल्क के सेल में संख्याओं का रंग बदल जाता है। तो इसको आप प्रैक्टिकल के साथ देख लीजिए। जैसे हम किसी एक सेल का बैकग्राउंड चेंज करते हैं, बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और इसका बैकग्राउंड चेंज करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो टेक्स्ट लिखा गया है, जो नंबर लिखा गया है, उसका कलर चेंज नहीं हुआ है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? फॉल्स, क्योंकि इसमें लिखा गया है पृष्ठभूमि का रंग बदलने से कैल्क के सेल में संख्याओं का रंग बदल जाता है। और अगला क्वेश्चन है, बार कोड रीडर एक आउटपुट डिवाइस है जो बार कोड को पढ़ता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। बार कोड रीडर एक इनपुट डिवाइस है, न कि आउटपुट डिवाइस। और अगला क्वेश्चन है, सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट क्या है? फॉन्ट शैली, पाठ शैली, फॉन्ट प्रभाव या फिर इनमें से कोई नहीं। अगर हम ट्रिपल सी एग्जाम की बात करें तो इसमें टोटल 100 Questions आते हैं, किसी भी प्रकार की कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। ट्रिपल सी का नया सिलेबस अगस्त 2019 से लागू हुआ था, अभी तक ये सेम सिलेबस है और आने वाले 4 से 5 सालों तक यही सेम सिलेबस रहेगा, क्योंकि जब भी ट्रिपल सी का सिलेबस रिवाइज होता है वो 4 से 5 साल तक सेम टू सेम सिलेबस चलता है। तो जो 2019 अगस्त में सिलेबस आया था वही सेम सिलेबस 2020, 21, 22, 23 तक ये इसी तरह से सेम सिलेबस रहेगा। तो आप सिलेबस को लेके बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, किसी भी प्रकार की कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। टोटल 100 Questions आते हैं, इसमें एमसीक्यूज कितने आएंगे फिक्स नहीं होता है। कई बार 2, 4, 5 एमसीक्यूज देखने को मिलते हैं, कुछ एग्जाम में या कुछ शिफ्ट में आपको 10 से 15 एमसीक्यूज देखने को मिलेंगे और कुछ शिफ्ट में आपको 40 से 45 एमसीक्यूज भी देखने को मिलेंगे। तो कई लोग कमेंट सेक्शन में पूछते हैं सर कितने ट्रू फॉल्स के Questions आते हैं, तो फिक्स नहीं होता है। ऐसे लोग इसलिए पूछते हैं शायद उनको किसी ने कोई ट्रिक बताई होती है।
तो ट्रिपल सी एग्जाम को क्वालिफाई करने की कोई भी ट्रिक नहीं होती है। जो लोग इस तरह से आपको ट्रिक बताते हैं सिर्फ आपको गुमराह करते हैं, तो आपको उनकी ट्रिक को बिल्कुल भी फॉलो नहीं करना है। अगर आप एक बार में ट्रिपल सी एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं तो सिंपल सा तरीका है, आपको सिलेबस कंप्लीट करना है और उसके बाद आपको प्रैक्टिस करनी है। आराम से आप एक बार में ट्रिपल सी का एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं। ओके, तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो होता है फॉन्ट इफेक्ट। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फॉन्ट प्रभाव मींस फॉन्ट इफेक्ट। और अगला क्वेश्चन है, विंडो 10 में स्टार्ट बटन के किस तरफ सर्च ऑप्शन दिया गया है? तो विंडो 10 में स्टार्ट बटन के दाएं तरफ सर्च ऑप्शन दिया गया है और ये सर्च ऑप्शन एक ऐसा ऑप्शन होता है जिसमें आप अपने कंप्यूटर के कंटेंट को भी सर्च करते हैं, प्लस अगर वो कंटेंट आपके कंप्यूटर में अवेलेबल नहीं है और आपका सिस्टम इंटरनेट से कनेक्टेड है तो वहां से इंटरनेट से भी उस कंटेंट को सर्च करके आपको दिखाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दाएं, मीन्स दाहिनी तरफ होता है। और अगला क्वेश्चन है, आधार कार्ड में कितने नंबर होते हैं? आप सभी को पता होगा क्योंकि आई होप आप सभी के पास आधार कार्ड होगा। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 12 डिजिट का होता है आधार कार्ड नंबर। और अगला क्वेश्चन है, यदि हम कैल्क में पंक्ति टू मींस रो टू और रो फोर का चयन करते हैं और फिर डिलीट पंक्ति पर क्लिक करते हैं तो क्या होगा? इसका इंग्लिश वर्जन नीचे लिखा गया है। इस सीरीज के सभी Questions आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज पे देखने को मिलेंगे। पिछले कुछ महीने से जितने भी हम वीडियोस अपलोड कर रहे हैं सभी में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में Questions मिलेंगे। ओके, तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इसको भी हम थोड़ा सा प्रैक्टिकल के साथ देखते हैं। इसमें बोला गया है पंक्ति टू मीन्स रो टू और रो फोर को अगर आप सेलेक्ट करते हैं और फिर डिलीट पंक्ति मीन्स रो डिलीट पर क्लिक करते हैं तो क्या होगा? तो जैसे हम यहाँ पे रो फोर पे जाते हैं और रो टू पे जाते हैं, यहाँ पे मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पे हम राइट क्लिक करते हैं और डिलीट रो पे क्लिक करेंगे तो ये दोनों रो डिलीट हो जाएंगी। अब आपको यहाँ पे डिफरेंस नहीं दिखेगा, इस वजह से हम यहाँ पे कुछ टाइप कर देते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे ए टाइप कर दिया और इस जगह पे हमने बी टाइप कर दिया। ठीक है, अभी दोबारा से हम इनको सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल की प्रेस करेंगे, इसके बाद हम दोनों रो को सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम राइट क्लिक करते हैं और डिलीट रो पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ से दोनों रो डिलीट हो चुकी हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, पंक्ति टू और पंक्ति फोर मींस रो टू और रो फोर डिलीट हो जाएगी या फिर हटा दिया जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, मेल विषय के बिना भेजा जा सकता है। तो जब आप ईमेल सेंड करते हैं तो वहां पे सबसे पहले ईमेल एड्रेस टाइप करने का ऑप्शन मिलता है, उसके जस्ट नीचे सब्जेक्ट का ऑप्शन रहता है जिसमें आप ईमेल का सब्जेक्ट टाइप करते हैं। उसके जस्ट नीचे बॉडी सेक्शन होता है, ईमेल का बॉडी सेक्शन, जहां पे आप उस ईमेल का मैसेज टाइप करते हैं। तो क्या आप बिना विषय या सब्जेक्ट के ईमेल को भेज सकते हैं? तो बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हर बार। अगर आप सब्जेक्ट नहीं टाइप करते उसके बावजूद भी आप ईमेल को सेंड कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, नेफ्ट में प्रत्येक बैच एक घंटे का होता है। तो इसको अभी अभी मैंने एक्सप्लेन किया था, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। एनईएफटी में जो बैचेस होते हैं वो आधे आधे घंटे के होते हैं। और अगला क्वेश्चन है, विशिष्ट डेटा देखने के लिए कैल्क में क्या उपयोग करते हैं? तो डे थ्री में हमने डिटेल में प्रैक्टिकल के साथ बताया था कि किसी पर्टिकुलर या स्पेसिफिक डेटा को देखने के लिए कैल्क में कौन सा ऑप्शन इस्तेमाल करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, फिल्टर का इस्तेमाल करते हैं। इसको प्रैक्टिकल के साथ हमने बताया था और वहां पे मैंने एग्जांपल दिया था, कई स्टेट थे उसमें उनके प्रोडक्ट थे, उनका प्राइस था। तो किसी एक स्पेसिफिक स्टेट के प्रोडक्ट और सेल्स को देखना चाहते हैं तो आप फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, पीजीएस का पूर्ण रूप क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, participatory guarantee system of India. एक तरह का एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि क्वालिटी कंट्रोल पे काम करता है। और अगला क्वेश्चन है, सभी फाइलों और उप निर्देशिकाओं मींस उप डायरेक्टरी सहित संपूर्ण निर्देशिका मींस डायरेक्टरी को हटाने के लिए लाइनक्स कमांड क्या है? तो ये क्वेश्चन दो तरह से पूछा जाता है। कई बार पूछा जाता है एम्प्टी डायरेक्टरीज को हटाने के लिए कौन सा कमांड इस्तेमाल करते हो, इसमें पूछा गया है सभी फाइलों और उपनिर्देशिका मींस डायरेक्टरीज या सब डायरेक्टरीज को हटाने के लिए इनमें से किस कमांड का इस्तेमाल करेंगे। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आरएम कमांड का इस्तेमाल करते हैं। और अगर आप सिर्फ एम्प्टी डायरेक्टरीज को हटाना चाहते हैं तो उसके लिए आरएम डीआईआर कमांड का इस्तेमाल करते हैं। ये दोनों क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में पहले भी पूछे जा चुके हैं। और अगला क्वेश्चन है, min five comma two comma eight into max five comma two comma eight function का मान क्या होगा? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। मिन फंक्शन क्या करता है, मिनिमम वैल्यू निकालता है, तो यहां से क्या आएगा टू, जो कि मिनिमम वैल्यू है। और मैक्स फंक्शन क्या करता है, मैक्सिमम वैल्यू निकालता है, तो यहां से आएगा एट। और टू और एट को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो बिल्कुल सही इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी सिक्सटीन। और अगला क्वेश्चन है, मैक एड्रेस किस प्रकार का एड्रेस है? तो इसी तरह से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आईपी एड्रेस किस प्रकार का एड्रेस है? तो कमेंट सेक्शन में बताइए आईपी एड्रेस किस प्रकार का एड्रेस है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फिजिकल एड्रेस। यहां से देखिए कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे मैक एड्रेस कितने बिट का होता है, 48 बिट का होता है। मैक एड्रेस को किस में लिखा जाता है, किस लैंग्वेज में लिखा जाता है, किस नंबर सिस्टम में लिखा जाता है, तो मैक एड्रेस को हेक्साडेसिमल नंबर में लिखा जाता है। ओके, मैक एड्रेस एक फिजिकल एड्रेस होता है। ये मैक एड्रेस कहाँ पे स्टोर किया जाता है, ये भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो मैक एड्रेस हमेशा लैन कार्ड में स्टोर होता है। लैन कार्ड या फिर एनआईसी कार्ड, दोनों लैन कार्ड को हम एनआईसी कार्ड या नेटवर्क इंटरफेस कार्ड के नाम से भी जानते हैं।
और अगर हम आईपी एड्रेस की बात करें तो एक लॉजिकल एड्रेस होता है, जबकि मैक एड्रेस क्या है, एक फिजिकल एड्रेस है। और अगला क्वेश्चन है, एचटीएमएल भाषा का प्रयोग किसमें किया जाता है? Web page, white page, FTP या फिर इनमें से कोई नहीं। तो एचटीएमएल का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज और इसका इस्तेमाल किया जाता है वेब पेज को डिजाइन करने के लिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और अगला क्वेश्चन है, बैंडविड्थ क्या है? तो इस मॉडल पेपर के साथ साथ आप प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस भी देखते रहिए, जिनका भी एग्जाम नवंबर में होने वाला है। आप सभी को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट, ढेर सारी शुभकामनाएं। और जो लोग हमारे चैनल के माध्यम से तैयारी कर रहे हैं, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, आप अपने एग्जाम के बाद कमेंट सेक्शन में फीडबैक जरूर दीजिएगा कि हमारे चैनल के माध्यम से आपको ट्रिपल सी एग्जाम में कितनी हेल्प मिली। आपका एक छोटा सा फीडबैक हमें अपनी क्वालिटी इंप्रूव करने में काफ़ी मदद करता है। तो प्लीज़ एक से दो मिनट का टाइम निकाल के अपने एग्जाम के बाद आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपका एग्जाम कैसा हुआ। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, डेटा ट्रांसफर की अधिकतम दर, जिसको बोलते हैं बैंडविड्थ। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में एक्सटेंशन मैनेजर की शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो ये एक्सटेंशन मैनेजर होता है क्या, इसको भी आप देख लीजिए। जैसे हम यहाँ पे इसको क्लोज कर देते हैं, पहले लिब्रे ऑफिस को क्लोज करते हैं, दोबारा से हम यहाँ पे लिब्रे ऑफिस ओपन करेंगे और इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिब्रे ऑफिस ओपन कर लिया और यहाँ पे आपको ये एक्सटेंशन मैनेजर दिखेगा। एक्सटेंशन मैनेजर क्या होता है, कुछ एक्सटेंशंस होते हैं जो अलग-अलग काम के लिए अपने आप लिब्रे ऑफिस में इंस्टॉल कर सकते हैं, एक तरह के एप्लीकेशंस होते हैं। तो अगर आप टूल मेन्यू के अंदर जाएंगे तो देखिए यहाँ पे एक्सटेंशन मैनेजर का एक ऑप्शन दिया गया है। कंट्रोल प्लस ऑल्ट प्लस ई इसकी शॉर्टकट की होती है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो लिब्रे ऑफिस में जितने भी एक्सटेंशंस इंस्टॉल किए गए उन सभी की लिस्ट दिखेगी। आप चाहें तो यहाँ से ऐड कर सकते हैं या फिर आप रिमूव कर सकते हैं। कई सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा control plus alt plus E, extension manager की शॉर्टकट की होती है। और अगला क्वेश्चन है, मोबाइल में प्रयोग होने वाले सिम का पूर्ण रूप क्या है? आप सभी को पता होगा, जल्दी से बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, subscriber identity module. और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में अंतिम पंक्ति मींस रो और कॉलम क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 1048576, ये लास्ट रो का एड्रेस होता है। और अगर हम लास्ट कॉलम की बात करें तो ये होता है ए एम जे। अब इनको अलग-अलग भी एग्जाम में पूछा गया है, तो दोनों याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, अक्सर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाते हैं। और अगला क्वेश्चन है, कैल्क सेल में अधिकतम वर्ण सीमा क्या है? मींस कैल्क की किसी एक सेल में अधिकतम कितने कैरेक्टर टाइप कर सकते हैं?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C 32,767 maximum character आप किसी एक सेल में टाइप कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है ईमेल आईडी में भाग होते हैं, मींस इस क्वेश्चन में पूछा गया ईमेल आईडी में कितने भाग होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B two. Email ID में दो भाग होते हैं, एक होता है यूजर नेम और दूसरा होता है डोमेन नेम। जैसे info gyanxp at the rate Gmail dot com एक ईमेल आईडी है, तो इन्फो gyanxp क्या है, यूजर नेम और एट द रेट के बाद में जो जी मेल डॉट कॉम लिखा गया ये एक डोमेन नेम है। तो ईमेल आईडी में दो भाग होते हैं जिनको अलग करने के लिए सिंबल इस्तेमाल होता है एट द रेट. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा टू। और अगला क्वेश्चन है कंसोल, कीबोर्ड, हार्ड ड्राइव और स्क्रीन है। तो इस मॉडल पेपर में हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं सभी क्वेश्चंस अक्टूबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो जो लोग ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिनके भी आज 80 प्लस क्वेश्चंस करेक्ट होंगे, उनका एक अच्छा ग्रेड ट्रिपल सी एग्जाम में आने वाला है। और जिनके भी थोड़े से कम आते हैं, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा आपका एग्जाम होने वाला है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। अब ये कंसोल क्या होता है? कंसोल एक तरीके का डिस्प्ले यूनिट है जहां पे हम हमें जो आउटपुट होता है वो दिखाई पड़ता है। तो देखिए यहाँ पे हार्ड ड्राइव और कीबोर्ड दोनों कंसोल के उदाहरण नहीं है, जबकि स्क्रीन की बात करें तो एक कंसोल होता है। जो डिस्प्ले यूनिट होता है उसको कंसोल यूनिट के नाम से भी जाना जाता है। और अगला क्वेश्चन है उमंग ऐप कब लॉन्च हुआ? तो यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे उमंग ऐप क्या है? तो उमंग एक गवर्नमेंट के द्वारा जारी किया गया ऐप है जिसमें गवर्नमेंट की अलग अलग सर्विसेज को एक साथ इस प्लेटफॉर्म के अंदर जोड़ा गया है। यहाँ से एक और क्वेश्चन बनता है, उमंग ऐप को कितनी अलग अलग भाषाओं में उपयोग किया जा सकता है? तो तेरह अलग अलग भाषाओं में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और अगर इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 26 नवंबर 2017 में उमंग ऐप को लॉन्च किया गया था। और अगला क्वेश्चन है डब्ल्यू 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 का पूर्ण रूप क्या है? यहाँ पे देखिएगा चार बार लिखा गया है। अगर यहाँ पे तीन बार लिखा होता तो इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। ये क्वेश्चन भी काफी पॉपुलर है, अक्सर ट्रिपल एग्जाम में पूछा जा रहा है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, world wide web worm. और अगला क्वेश्चन है डिजी लॉकर पिन में कितनी संख्याएं होती हैं? तो डिजी लॉकर क्या है? क्लाउड स्टोरेज है जो कि गवर्नमेंट की तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। इसमें सिर्फ इंडियन मोबाइल नंबर से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ से क्वेश्चन बनता है क्या एनआरआई विदेशी मोबाइल नंबर का इस्तेमाल करके डिजी लॉकर में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं? तो नहीं कर सकते हैं, सिर्फ इंडियन मोबाइल नंबर का इस्तेमाल करके आप डिजी लॉकर में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसमें टोटल एक जीबी का स्टोरेज मिलता है जिसमें आप अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं और उन अपलोडेड डॉक्यूमेंट्स को कहीं पे वेरिफिकेशन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं।
ओके, यहाँ पे जो पिन क्रिएट होता है वो सिक्स डिजिट का होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और अगला क्वेश्चन है, एटीएम कम डेबिट कार्ड पर कितने अंक छपे होते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सिक्सटीन डिजिट का होता है। जो कार्ड नंबर होता है, चाहे वो एटीएम हो या फिर क्रेडिट कार्ड हो, सभी में आपको सिक्सटीन डिजिट का कार्ड नंबर मिलेगा। और अगला क्वेश्चन है, यदि आप कोई दस्तावेज साझा करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि लोग उसे देख सकें और इसे संपादित मींस एडिट ना कर सके, तो आपको किसका उपयोग करना चाहिए? तो इस तरह के कुछ लंबे चौड़े क्वेश्चंस भी आपको ट्रिपल सी एग्जाम में देखने को मिलेंगे। जब भी इस तरह के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं, आप उस क्वेश्चन को एक से दो बार रीड करें, आपको समझ में आएगा इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पीडीएफ फाइल में अगर आप किसी फाइल को कन्वर्ट कर देते हैं तो एक, आ, सिर्फ उसे देखा जा सकता है, व्यू किया जा सकता है, उसे एडिट नहीं किया जा सकता है। और अगला क्वेश्चन है, एम परिवहन ऐप किससे संबंधित है? तो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने, इंडिया के ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने एक अलग से ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम दिया गया है एम परिवहन। इसमें आप अपना आरसी या फिर डीएल अपलोड कर सकते हैं और कहीं पे चेकिंग के दौरान आप अपना वर्चुअल आरसी और डीएल दिखा सकते हैं। तो इसको किसने जारी किया है? परिवहन विभाग ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में पावर पॉइंट को किस नाम से जानते हैं? तो लिब्रे ऑफिस क्या है? एक ओपन सोर्स ऑफिस एप्लीकेशन है जिसमें अलग-अलग तरह के एप्लीकेशंस अवेलेबल हैं, जिसमें से राइटर, कैल्क, इम्प्रेस, इन सभी का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। ड्रॉ भी एक यहाँ पे एप्लीकेशन होता है। तो अगर हम पावर पॉइंट की तुलना करें लिब्रे ऑफिस में तो इसकी जगह पे होता है इम्प्रेस। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, Impress. Libre Office में इम्प्रेस क्या है? एक प्रेजेंटेशन एप्लीकेशन है। और अगला क्वेश्चन है, एक ही समय में कई लोगों को संदेश कैसे भेजते हैं? तो अगर आप कोई एक मैसेज है जिसको आप मल्टीपल पर्सन्स को भेजना चाहते हैं, कोई इनविटेशन है जिसमें आप मल्टीपल लोगों का नाम लिख के उसे इनवाइट करना चाहते हैं, भेजना चाहते हैं, तो उसके लिए मेल मर्ज का इस्तेमाल करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मेल मर्ज। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर का डिफॉल्ट हाईलाइट कलर कौन सा है? तो आप इसको भी देख लीजिए, जैसे यहाँ पे हम राइटर ओपन करते हैं या कैल्क ओपन करते हैं, दोनों में आप देख लीजिए, यहाँ पे मैंने राइटर भी ओपन कर दिया। राइटर ओपन करने के बाद आप देखिए यहाँ पे हाईलाइट कलर कौन सा आ रहा है, ये हाईलाइट कलर आ रहा है येलो कलर। और यहाँ पे अगर आप फॉन्ट कलर की बात करें तो डार्क रेड आ रहा है। तो अगर फॉन्ट कलर से रिलेटेड पूछा जाता है कि डिफॉल्ट कलर कौन सा होता है तो ये डार्क रेड होता है, जबकि हाईलाइट के लिए कौन सा कलर होता है, येलो। तो इस क्वेश्चन में हाईलाइट के बारे में पूछा गया है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा येलो मीन्स पीला। और अगला क्वेश्चन है, सी विजिल ऐप किसके द्वारा विकसित किया गया? ये क्वेश्चन भी पिछले महीने कई कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में रिपीट हुआ है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, election commission of India ने विजिलेंस के लिए इस ऐप को लॉन्च किया है। और अगला क्वेश्चन है, क्विकर किससे संबंधित है? इसी तरह से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, OLX किससे संबंधित है या किससे रिलेटेड है? तो क्विकर और OLX दोनों ऐसे प्लेटफॉर्म है जहां पे कोई भी कस्टमर अपना प्रोडक्ट सेल कर सकता है, दूसरा कस्टमर उस प्रोडक्ट को परचेज कर सकता है। तो ये सी टू सी मॉडल पे बेस्ड होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, C to C. और अगला क्वेश्चन है, AEPS का उपयोग करते हुए हर बार अपना आधार कार्ड नंबर अपलोड करना आवश्यक है। तो अगर आप AEPS के माध्यम से पेमेंट करते हैं तो हर बार आपको अपना आधार कार्ड नंबर इनपुट करना होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में टेबल की चौड़ाई बढ़ाने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो लिब्रे ऑफिस राइटर में जैसे हम यहाँ पे कोई टेबल इंसर्ट करते हैं, टेबल मेन्यू में जाएंगे, टेबल इंसर्ट करेंगे और इसमें किसी भी कॉलम की चौड़ाई को हम बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्या करेंगे, ऑल्ट के साथ में हम राइट एरो की प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे कॉलम की चौड़ाई को बढ़ा सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, alt plus right arrow. और अगला क्वेश्चन है, कैल्क में कॉलम जोड़ने के लिए विकल्प किस मेन्यू में होता है? इंसर्ट, सीट, फॉर्मेट या फिर स्टाइल्स। तो इसको भी देख लीजिए, जब हम कैल्क ओपन करेंगे, अगर आप कोई कॉलम जोड़ना चाहते हैं, कोई सेल जोड़ना चाहते हैं तो इसके लिए एक ऑप्शन रहता है यहाँ पे मेन्यू में सीट, इस पे आप जाएंगे तो यहाँ पे देखिए insert cell, insert row, insert column, ये सभी ऑप्शंस आपको सीट मेन्यू के अंदर मिलते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सीट। तो अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन मौजूद नहीं है। यहां से एक और क्वेश्चन बन सकता है, लिब्रे ऑफिस राइटर में फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन किस मेन्यू में होता है? तो इसको भी आप देख लीजिए, जैसे हम यहाँ पे राइटर ओपन करते हैं, एडिट मेन्यू के अंदर जाएंगे तो ये ऑप्शन होता है एडिट मेन्यू के अंदर। यहाँ पे देख सकते हैं फाइंड एंड रिप्लेस, इसकी शॉर्टकट की होती है control plus H, go to यहाँ पे कंट्रोल प्लस जी शॉर्टकट की होती है। ये तीनों शॉर्टकट कीज इंपॉर्टेंट हैं। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि इसमें बोला गया है लिब्रे ऑफिस राइटर में फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन मौजूद नहीं है।
और अगला क्वेश्चन है, उबंटू एक मालिकाना मींस प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। उबंटू क्या एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। और अगला क्वेश्चन है, कीबोर्ड कंप्यूटर हार्डवेयर का हिस्सा नहीं है। तो कंप्यूटर में हार्डवेयर वो कंपोनेंट होता है जिसको हम फिजिकली टच कर सकते हैं। तो कीबोर्ड को भी टच किया जा सकता है, छुआ जा सकता है, तो ये क्या है, एक हार्डवेयर कंपोनेंट है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि इसमें लिखा गया है कीबोर्ड कंप्यूटर हार्डवेयर का हिस्सा नहीं है। और अगला क्वेश्चन है, रैम का कार्य क्या है? पढ़ सकते हैं और लिख सकते हैं, केवल लिख सकते हैं, केवल पढ़ सकते हैं, कंप्यूटर पर निर्भर करता है। तो रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, और रैम एक वोलाटाइल मेमोरी होती है, मींस यहाँ पे जो डेटा स्टोर होता है पावर ऑफ होने के बाद इसमें वो डेटा ऑटोमेटिक डिलीट हो जाता है। और रैम के अंदर आप डेटा जो सिस्टम होता है वो राइट भी कर सकता है, रीड भी कर सकता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पढ़ सकते हैं और लिख सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, ई गवर्नेंस नागरिकों को सरकारी योजनाओं को प्रदान करने का एक तरीका है। ई गवर्नेंस सरकार को स्मार्ट बनाता है। तो आज के सभी Questions अक्टूबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आप यहां से देख सकते हैं किस तरह के ट्रिपल सी एग्जाम में Questions पूछे जा रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। ई गवर्नेंस का इस्तेमाल किया जाता है जो सिटीजन्स होते हैं उनके बीच में और गवर्नमेंट के बीच में कम्युनिकेशंस के लिए, प्लस जो गवर्नमेंट स्कीम्स होती हैं उनको आसानी से जो सिटीजन्स हैं उन तक पहुंचाया जा सके। तो एक स्मार्ट तरीका होता है गवर्नेंस का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। और अगला क्वेश्चन है टोपोलॉजी जिसमें सभी सिस्टम केंद्रीय कनेक्शन बिंदु से जुड़े होते हैं। तो कई अलग अलग तरह की टोपोलॉजीज होती हैं। टोपोलॉजी का मतलब होता है नेटवर्क में सिस्टम को आपस में किस तरह से कनेक्ट किया जाएगा, जिसको बोलते हैं topology. Ring, star, bus, mesh, hybrid tree, ये सभी क्या है, टोपोलॉजीज के प्रकार हैं। तो अगर आपने हमारी triple C new syllabus online classes के वीडियोस देखे होंगे तो इस तरह के सभी टॉपिक्स हमने काफी डिटेल में डिस्कस किए हैं। जिनका एग्जाम दिसंबर में होने वाला है, आपको सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट करना चाहिए। Triple C new syllabus complete course नाम की प्लेलिस्ट है, 57 वीडियोस में आप सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्टार टोपोलॉजी में जितने भी सिस्टम्स होते हैं वो सभी केंद्रीय बिंदु या कनेक्शन से जुड़े होते हैं और यहाँ पे जो सेंटर में यूनिट इस्तेमाल किया जाता है वो होता है हब या फिर स्विच। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में डेंसो वेव कंपनी ने क्या बनाया? अब देखिए क्वेश्चन सेम होता है, कई कई अलग अलग तरह से Questions को पूछा जाता है। कई बार पूछा जाता है बार कोड को किसने डेवलप किया, और इस क्वेश्चन में थोड़ा सा उल्टा पूछा गया है डेंसो वेव कंपनी ने क्या बनाया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्यू आर कोड। तो डेंसो वेव कंपनी ने क्यूआर कोड को डेवलप किया था टोयोटा कंपनी के लिए।
और अगला क्वेश्चन है, यूटीपी का पूर्ण रूप क्या है? और इसी तरह से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, एसटीपी का पूर्ण रूप क्या है? तो यूटीपी एक केबल का प्रकार होता है, इसको बोलते हैं अनसील्ड ट्विस्टेड पेयर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D, unsealed twisted pair. और एसटीपी की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है सील्ड ट्विस्टेड पेयर। और अगला क्वेश्चन है, क्रेडिट कार्ड का आविष्कार किसने किया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जॉन बिगिंस ने क्रेडिट कार्ड का आविष्कार किया। बहुत ही ज्यादा पूछा जाने वाले सबसे पॉपुलर क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क या राइटर के किस मेन्यू में डोनेट विकल्प है? अब ये डोनेट विकल्प क्या होता है इसको भी आप देख लीजिए। अगर आप हेल्प मेन्यू में जाएंगे, चाहे आप लिब्रे ऑफिस राइटर में जाएं या फिर कैल्क में जाएं, यहाँ पे आपको एक डोनेट का ऑप्शन मिलता है, डोनेट टू लिब्रे ऑफिस। तो अगर आप ये लिब्रे ऑफिस क्या है, एक ओपन सोर्स एप्लीकेशन है, इसको आप फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इनकी डेवलपर टीम को कुछ अपनी तरफ से सहयोग देना चाहते हैं, कुछ पैसे इनको डोनेट करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। ये ऑप्शन कहाँ पे होता है, हेल्प मेन्यू के अंदर। ये क्वेश्चन भी पिछले महीने ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, हेल्प। और अगला क्वेश्चन है, हम छिपी हुई स्लाइड को नहीं देख सकते, केवल उसका नाम पढ़ सकते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है लिब्रे ऑफिस इंप्रेस से रिलेटेड। अगर आप चाहें तो अपनी प्रेजेंटेशन में किसी भी स्लाइड को हाइड कर सकते हैं। आपके द्वारा हाइड की गई स्लाइड को जब आप अपना स्लाइड शो स्टार्ट करेंगे तो उस टाइम पे वो स्लाइड दिखाई नहीं पड़ेगी। हालांकि अगर आप उस स्लाइड को एडिट करना चाहते हैं तो आसानी से आप एडिट कर सकते हैं, इसमें क्या कंटेंट है ये भी आप देख सकते हैं, लेकिन ये हिडन स्लाइड सिर्फ स्लाइड शो में दिखाई नहीं पड़ती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स, क्योंकि यहाँ पे लिखा गया है हम छिपी हुई स्लाइड को नहीं देख सकते, केवल उसका नाम पढ़ सकते हैं। तो आप उसे देख भी सकते हैं प्लस उसमें एडिटिंग भी कर सकते हैं, बस स्लाइड शो के दौरान वो स्लाइड आपको दिखाई नहीं पड़ेगी। और अगला क्वेश्चन है, 3.5 इंच फ्लॉपी डिस्क की भंडारण क्षमता क्या है, मींस स्टोरेज कैपेसिटी कितनी होती है। तो 3.5 इंच की जो फ्लॉपी डिस्क होती है उसमें जो स्टोरेज स्पेस होता है 1.44 एमबी होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और अगला क्वेश्चन है, किसी कंप्यूटर में वायरस भेजना आईटी एक्ट 2000 के किस धारा में आता है या किस धारा के अंतर्गत आता है? ये क्वेश्चन भी अक्टूबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो आज हम जितने इस मॉडल पेपर में क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं सभी ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि अक्टूबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं।
तो सेक्शन 43, सेक्शन 66, सेक्शन 66 ए, ये तीनों इससे रिलेटेड हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सेव विकल्प लिब्रे ऑफिस राइटर में नहीं है? Save, save as, save all या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसको भी आप देख लीजिए। जैसे हम यहाँ पे राइटर ओपन करते हैं, फाइल मेन्यू पे जाएंगे, यहाँ पे देखिए save, save remote, save as और सेव ऑल। तो यहाँ पे तीन ऑप्शंस हैं, save, save as, save all, ये तीनों ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं Libre Office Writer, Calc, Impress इन तीनों में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इस क्वेश्चन में पूछा गया है लिब्रे ऑफिस राइटर में उपलब्ध नहीं है, तो ये तीनों उपलब्ध है, इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। और अगला क्वेश्चन है, क्यूआर कोड संपर्क रहित रूप में कार्य करता है या काम करता है। तो बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। जो क्यूआर कोड होता है उसको आप दूर से स्कैन करके इस्तेमाल करते हैं, इसको टच करने की आवश्यकता नहीं होती है। और अगला क्वेश्चन है, प्रेजेंटेशन में स्लाइड पर समय निर्धारित करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो इसको भी मैंने अपने वीडियोस में कई कई बार प्रैक्टिकल के साथ बताया है, इसी वजह से मैं बार बार बोलता हूं कि आप प्रीवियस वीडियोस को भी देखते रहिए, क्योंकि बहुत से ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनको हम बार बार प्रैक्टिकल के साथ नहीं बताते हैं। तो अगर आप एक ऑटो प्ले स्लाइड शो बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हम रिहर्स टाइमिंग सेट करते हैं, जिसमें आप हर एक स्लाइड का एक टाइम निर्धारित कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं कितने टाइम तक वो स्क्रीन पे दिखाई पड़े। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रिहर्स टाइम। और अगला क्वेश्चन है, ट्विटर पर कितने शब्द पोस्ट किए जा सकते हैं? तो ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे जिसने भी क्वेश्चन भेजा था उसने मेंशन किया था कि सर इस क्वेश्चन में सेम टू सेम यही ऑप्शन दिए गए थे, यहाँ पे 280 ऑप्शन नहीं दिया गया था, मींस ये पुराने डेटाबेस से क्वेश्चन पूछा गया है। अगर हम 2017 से पहले की बात करें तो ट्विटर में किसी एक पोस्ट में मैक्सिमम 140 कैरेक्टर पोस्ट करने की लिमिट थी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 140। और अगर हम प्रेजेंट की बात करें तो मैक्सिमम 280 कैरेक्टर आप ट्विटर में किसी एक पोस्ट में टाइप कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, किसी भी चीज की सूची का प्रतिनिधित्व करते समय क्या उपयोग किया जा सकता है? तो अगर आप कहीं लिब्रे ऑफिस राइटर में किसी एक लिस्ट को बनाना चाहते हैं, कोई सूची बनाना चाहते हैं, तो आप किसका इस्तेमाल करते हैं, नंबर्स का या फिर बुलेट्स का? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बुलेट।
और अगला क्वेश्चन है, नए हंड्रेड रुपी के नोट का आकार क्या है? तो ये मैं बार बार बोल रहा हूँ, जितने भी नए करेंसीज आए हैं गवर्नमेंट की तरफ से, आरबीआई की तरफ से जारी किए गए, उन सभी का कलर और डायमेंशन जरूर याद रखिएगा। अक्सर इस तरह के क्वेश्चंस ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, 66 mm by 142 mm। और अगला क्वेश्चन है, छुट्टियों सहित वर्ष के सभी दिनों में एनईएफटी के माध्यम से फंड ट्रांसफर किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए ट्रू। एनईएफटी को 16 दिसंबर 2019 से 24/7 कर दिया गया, इंक्लूडिंग पब्लिक हॉलीडेज में भी आप एनईएफटी का इस्तेमाल करके फंड ट्रांसफर कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, ट्रांजैक्शन आईडी और रेफरेंस नंबर समान होते हैं। तो ट्रांजैक्शन आईडी और रेफरेंस नंबर कब क्रिएट होता है? जब आप यूपीआई के माध्यम से फंड ट्रांसफर करते हैं। तो कई अलग-अलग जो यूपीआई एप्लीकेशंस होते हैं, कुछ में आपको ट्रांजैक्शन आईडी लिखा हुआ मिलेगा, कुछ में आपको रेफरेंस नंबर लिखा हुआ मिलेगा, सेम होता है। तो ये दोनों समान होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ट्रू। और अगला क्वेश्चन है, ईमेल में डोमेन नेम जरूरी नहीं है। तो ईमेल आईडी में दो पार्ट होते हैं, एक होता है यूजर नेम, दूसरा होता है डोमेन नेम, दोनों ही जरूरी होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि इसमें लिखा गया है जरूरी नहीं है। और अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति जब दूसरे व्यक्ति को मेल भेजता है तो दूसरे व्यक्ति को ऑनलाइन रहना जरूरी है। तो ये भी काफी बेसिक क्वेश्चन है, आप सभी को पता होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। लेकिन अगर यहाँ पे लिखा होता फैक्स, जो फैक्स होता है, फैक्स में जब आप किसी को कोई मैसेज फैक्स करते हैं तो उसमें दोनों को ऑनलाइन रहना जरूरी होता है। जब आप इधर से कोई फैक्स भेज रहे होते हैं तो उस टाइम पे दूसरे एंड पे उसका प्रिंट आउट निकल रहा होता है, तो दोनों को ऑनलाइन रहना जरूरी है। और इस केस में इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। और अगला क्वेश्चन है, क्वासेंट 509 मीन्स 509.8 कॉमा 7 का मान क्या होगा? ये फंक्शन भी काफ़ी पॉपुलर है, अक्सर ट्रिपल सी एग्जाम में देखने को मिलता है और यहाँ पे वैल्यूज़ को चेंज कर दिया जाता है। तो ये क्वेश्चन किस तरह से काम करता है, इसको देखिए। जो फंक्शन होता है क्वासेंट, ये जैसे कि मान लीजिए आपको फाइव को टू से डिवाइड करते हैं, फाइव को अगर आप टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, 2.5। लेकिन अगर आपने यहाँ पे क्वासेंट फंक्शन अप्लाई किया होता है इस जगह पे तो इसका रिजल्ट होता है टू, मीन्स ये सिर्फ इंटीजर वैल्यू देता है, जो पॉइंट के बाद रिजल्ट आता है उसको हटा देता है। तो इसी तरह से अगर आप इसको सेवन से डिवाइड करते हैं, 509.8 को अगर आप सेवन से डिवाइड करेंगे तो इसका रिजल्ट क्या होगा, 72 आएगा।
72 पॉइंट समथिंग कुछ आता है, लेकिन ये पॉइंट के बाद की वैल्यू को निग्लेक्ट कर देता है, हटा देता है। तो जब भी इस तरह से कोई क्वेश्चन पूछा जाए आप उसे मैनुअली डिवाइड कर लीजिए और पॉइंट से पहले जो भी रिजल्ट आता है वो इसका रिजल्ट हो जाएगा। जैसे इस केस में अगर आप सेवन से डिवाइड करते हैं तो आएगा 72। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 72। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अक्सर ये क्वोशेंट, सीलिंग, फ्लोर या राउंड, ये ऐसे फंक्शंस होते हैं जिनके बारे में ट्रिपल सी एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। और अगला क्वेश्चन है, count A one colon A five का मान क्या होगा यदि A one equal five, A two equal six, A three equal two और ए फोर इक्वल टी और ए फाइव इक्वल ई है। तो क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, बस थोड़ा सा घुमा फिरा के पूछा गया है। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो काउंट फंक्शन क्या करता है, सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यूज को काउंट करता है। तो यहाँ पे देखिए न्यूमेरिक वैल्यूज कितनी है, फाइव, सिक्स और टू, मीन्स यहाँ पे तीन न्यूमेरिक वैल्यूज हैं और दो यहाँ पे क्या है, कैरेक्टर्स हैं। तो ये इनको काउंट नहीं करेगा। मीन्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, इस रेंज में क्या आएगा, सिर्फ आएगा थ्री। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और अगला क्वेश्चन है, लाइनक्स में कितने रन लेबल होते हैं? तो लाइनक्स में टोटल सेवन रन लेबल्स होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में मैनेज टेम्पलेट की शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो इसको भी प्रैक्टिकल के साथ देख लीजिए। जैसे हम यहाँ पे लिब्रे ऑफिस राइटर ओपन करते हैं, आपको जाना है फाइल मेन्यू में। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मैनेज टेम्पलेट विकल्प किस मेन्यू में होता है, तो ये फाइल मेन्यू के अंदर होता है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा टेम्पलेट्स, यहाँ पे आप मैनेज टेम्पलेट का ऑप्शन देख सकते हैं। यहाँ पे control plus shift plus N होता है इसकी शॉर्टकट की। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, control plus shift plus N. और अगला क्वेश्चन है, एन यू यू पी का पूर्ण रूप क्या है? इसका फुल फॉर्म भी कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, national unified USSD platform. और अगला क्वेश्चन है, लाइनक्स में सूची देखने के लिए कमांड क्या है? तो लाइनक्स में लिस्ट देखने के लिए इनमें से किस कमांड का इस्तेमाल किया जाता है? ये क्वेश्चन भी पिछले महीने कई कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एलएस कमांड का इस्तेमाल करते हैं लिस्ट के लिए। याद रखिएगा, एलएस कमांड का इस्तेमाल करते हैं लिस्ट के लिए। और अगला क्वेश्चन है, बीसीआर निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इनपुट, आउटपुट, डिस्प्ले या फिर वीडियो। बीसीआर निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो सबसे पहले आपको बीसीआर का फुल फॉर्म पता होगा, तभी आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाएंगे।
ओके, तो बीसीआर का फुल फॉर्म होता है बार कोड रीडर। तो अब आपको समझ में आ चुका होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। जी हाँ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A input. Bar code reader क्या होता है? इनपुट डिवाइस होता है। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक गैर प्रभाव मींस नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है? Dot matrix, drum printer, line printer या फिर लेजर प्रिंटर। तो प्रिंटर दो तरह के होते हैं, इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट। इंपैक्ट प्रिंटर जो टाइपराइटर टेक्नोलॉजी होती है उस पर काम करते हैं। यहाँ पे एक रिबन होता है, हेड होते हैं और रिबन के ऊपर हेड हिट करता है और वो पेपर पे प्रिंट करता है। अगर हम नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की बात करें तो इसमें से लेजर प्रिंटर आता है या फिर जो हमारा इंकजेट प्रिंटर आता है या फिर थर्मल प्रिंटर्स जो आते हैं वो सभी नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की कैटेगरी में आते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लेजर प्रिंटर एक गैर प्रभाव वाला प्रिंटर या फिर नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है। तो अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन पूरे प्रोग्राम को एक साथ मशीन भाषा में बदलता है? कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर या फिर उपरोक्त सभी। तो कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर ये तीनों क्या है? लैंग्वेज ट्रांसलेटर्स होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कंपाइलर, जो कि पूरे प्रोग्राम को एक बार में रीड करता है और उसे एक बार में मशीन कोड में कन्वर्ट करता है। जबकि अगर इंटरप्रेटर की बात करें तो ये लाइन बाय लाइन प्रोग्राम को रीड करता है और उसे मशीन कोड में कन्वर्ट करता है। कंपाइलर, इंटरप्रेटर दोनों हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को मशीन कोड में कन्वर्ट करते हैं, जबकि असेंबलर होता है असेंबली लैंग्वेज को मशीन कोड में कन्वर्ट करने के लिए। और अगला क्वेश्चन है, एटीएम कार्ड की समाप्त तिथि डीडीएमएम में लिखी होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि जो क्रेडिट कार्ड या एटीएम कार्ड होता है उसमें जो एक्सपायरी डेट होती है वो M M slash Y Y के फॉर्म में लिखी होती है। मीन्स यहाँ पे मंथ होता है और यहाँ पे ईयर होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। एटीएम कार्ड की समाप्ति तिथि डीडीएमएम फॉर्मेट में नहीं लिखी होती है। और अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट के लिए मानक प्रोटोकॉल क्या है? टीसीपी, यूडीपी, टीसीपी आईपी या फिर एचटीटीपी। तो इन सभी के फुल फॉर्म भी ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाते हैं। टीसीपी का फुल फॉर्म होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, यूडीपी का फुल फॉर्म होता है यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल और टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल का फुल फॉर्म होता है transmission control protocol slash IP protocol और टीसीपी का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो अगर हम इंटरनेट प्रोटोकॉल की बात करें तो टीसीपी आईपी एक इंटरनेट प्रोटोकॉल है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। यहां से एक और क्वेश्चन बनता है, इनमें से कौन सा कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल है? तो टीसीपी एक कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल है और यूडीपी की बात करें तो ये कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल होता है। तो इस तरह से भी कोई कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। तो अब आइए देखते हैं आज के इस मॉडल पेपर का लास्ट क्वेश्चन, इंप्रेस में न्यूनतम जूम क्या है?
तो अगर आज की क्लास पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इम्प्रेस में न्यूनतम जूम होता है फाइव परसेंट और मैक्सिमम जूम की बात करें तो ये होता है तीन हज़ार परसेंट। याद रखिएगा, इम्प्रेस में मैक्सिमम जूम होता है तीन हज़ार परसेंट। तो ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं इससे काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह के क्वेश्चन के साथ प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारी वेबसाइट gyanxp dot com पे विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको ट्रिपल सी न्यू सिलेबस पे based model paper, mock test, video lecture, सारा कंटेंट आपको ट्रिपल सी से रिलेटेड मिल जाएगा। तो आप यहाँ से भी अपने ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। प्लस ये कुछ ई बुक्स हैं जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल हैं। ये सभी ई बुक्स आपको हमारी वेबसाइट gyanxp dot com पे मिल जाएंगी। तो अगर आप इन ई बुक्स को लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट gyanxp dot com पे विजिट कर सकते हैं। और जिनका भी एग्जाम नवंबर या दिसंबर में होने वाला है, आप सभी हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके इंपॉर्टेंट टेस्ट के वीडियोस देखते रहिए और सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। तो जब भी आपको टाइम मिलता है आप इन वीडियोस को फॉलो करते रहिए, आराम से आप ट्रिपल सी का एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं। तो जिनका भी एग्जाम नवंबर या दिसंबर में होने वाला है, आप सभी को मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट। और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आज की क्लास कैसी लगी। और अगर आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो के पीछे हमारा एक मकसद होता है कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करूं। तो आप हमें मोटिवेट करने के लिए हमारे वीडियोस को शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली क्लास में शाम को ठीक आठ बजे। तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.